सभी खबरों से जुड़ी किसी भी छोटी या बड़ी अपडेट को पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल khabri chaukhat को और किसी भी नोटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि हम रखते हैं चप्पे चप्पे पर नजर।
मंगलवार को कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने घटता रुपया और बढ़ती महंगाई यानी खुदरा मुद्रास्फीति की दर 7.35% पहुंच जाने को लेकर मोदी सरकार पर अपना निशाना साधा है। प्रियंका ने भाजपा सरकार पर आरोप लगाते हुए ये कहा कि भाजपा गरीब की ही जेब काटकर उनके पेट पर लात मारने का काम कर रही है। बता दें कि मंगलवार सुबह ही प्रियंका ने ट्वीट कर लिखा है कि सब्जियां, खाने पीने की चीजों के दाम आम लोगों की पहुंच से बाहर हो रहे हैं। जब सब्जी, तेल, दाल और आटा महंगा हो जाएगा तो गरीब खाएगा क्या? उन्होंने लिखा कि एक तो मंदी बढ़ रही है, लोग बेरोजगार बैठे हैं, जब कमाएंगे नहीं तो कोई खाएगा ही क्या। बता दें कि खुदरा मुद्रास्फीति की दर पिछले साल दिसंबर 2019 में जोरदार तेजी के साथ 7.35% पहुंच चुकी है, जो कि भारतीय रिजर्व बैंक के सेटिस्फैक्ट्री स्टेज यानी संतोषजनक स्तर से बहुत ज्यादा है। बता दें कि खाद्य वस्तुओं की बढ़ती कीमतों की वजह से ही खुदरा मुद्रास्फीति में उछाल आया है। साथ ही आपको ये भी बता दें कि विशेषज्ञों ने बीते सोमवार को चेताया है कि भारत एक ही समय पर आर्थिक गतिविधियों में ठहराव और उच्च मुद्रास्फीति की स्थिति में फंस सकता है। रेटिंग एजेंसी सिक्रिल के विशेषज्ञों ने भी चेतावनी देते हुए कहा कि पास से देखने पर पता चलता है कि मुद्रास्फीति में उछाल अस्थायी प्रकृति या किसी विशेष कारक के कारण आई है। तो वहीं रेटिंग एजेंसी इकरा ने कहा है कि उसे उम्मीद है कि जनवरी में मुद्रास्फीति में तेजी से सुधार आ सकता है। khabri chaukhat से भावना की रिपोर्ट।